मेरे बताए अनुसार आपने अगर इसका एक महिने तक लगातार सैवन कर लिया नहीं तो इतनी भेंकर और जवर्दस ताकत बर देगा कि कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा चाए इस्तरी हो या पुरुस दोनों के लिए ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है आसान इसका सैवन कर सकते हैं बस आपको इसे तैयार करने का और सैवन करने का सई तरीका पता होना चाहिए दो मिनट से भी कापी छोटी वीडियो रहने वाली है तो प्लीज आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें अगर दोस्तों आपको ये जानकरी जरा से भी पसंद आई हो तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक और सेयर करें मुझे लाइक करने के कोई पैसे वैसे नहीं मिलते बस मेरा मोटिवेशन अप होता है जिससे मैं आपके लिए नई नई जानकरियां लाता रहता हूँ आईए जानते हैं बिना टाइम वैस्ट किये दोस्तों मैं यहां बात कर रहा हूँ सौप बादाम और मिस्री खाने के बेमिशाल फायदों के बारे में इनके बारे में सभी जानते हैं लेकिन इनको किस प्रकार से और कैसे सैवन करना है बस यही जानना जरूरी है सबसे पहले जानते हैं इनके बेमिसाल फायदों के बारे में चाहिए आपकी बोड़ी में किसी भी तरह की कमजूरी हो उसे दूर करके जबर धस ताकत वर देगा कमजोर आखे हो, खुन की कमी हो या फिर कमजोरी आगई हो बोड़ी में या दास्त कमजोर हो गई हो, पेट से समदित समश्चा है हो महिलाओं में पीरियड से समदित समश्चा है आप इन सभी समश्चाओं में यह नुस्का एक बार जरूर आजमा है इसे किस तरह से तयार करना है और किस तरह से सेवन करना है बराबर मात्रा में सौप, बादाम और मिस्री लेकर के इन्हें मिक्स कर लीजिए और पीस कर किसी डिब्बे में डालकर रख दीजिए अब इसका रोजना रात को सोते समय एक चमच दूद के साथ आपको सैवन करना है पहले आप एक चमच इस मिस्रन का ले लीजिए और उपर से एक गिलास दूद का सैवन कर लीजिए ऐसा आपको लगातार एक महिने तक करना है इतनी भैंकरों जवरदस तरीके से ताकत आएगी कि संबाल नहीं पाऊगे